आदरणीय साथियों, प्रणाम। लोकसभा निर्वाचन 2024 के संदर्भ में इस वीडियो में आप जानेंगे अमिट स्याही लगाने से संबंधित विभिन्न नियम और सावधानियाँ। अलग अलग प्रकार के मतदाताओं की किस अंगुली पर अमिट स्याही लगाई जाती है, अमिट स्याही लगाने का सही नियम क्या है, अमिट स्याही लगाने का दायित्व किस मतदान अधिकारी का होता है, अमिट स्याही लगाते समय कौन-कौन सी विशेष सावधानियाँ बरतनी चाहिए। आइए इन सभी बातों की जानकारी इस वीडियो से हम प्राप्त करते हैं। सबसे पहला काम तो साथियों आप ये करिए कि अमिट स्याही की बोतल को सुरक्षित रखने का प्रबंध कीजिए। जैसा कि आप जानते हैं, निर्वाचन के एक दिवस पूर्व सामग्री प्राप्ति केंद्र पर मिलने वाली सामग्री में अमिट स्याही भी होती है। अमिट स्याही को इंग्लिश में indelibleink कहा जाता है। अमिट स्याही की दो शीशियाँ प्राप्त होती हैं। इन दोनों शीशियों को आप देख लीजिए, हिला डुला कर देख लीजिए कि इसमें स्याही है या नहीं, और इन्हें सुरक्षित सामग्री के साथ रख लीजिए। जब आप इन्हें मतदान केंद्र पर लेकर जाएं तो निर्वाचन के दिन इन्हें टेबल पर सुरक्षित रखने के लिए एक प्रबंध कर लीजिए। और इसका प्रबंध ये होता है कि आप एक चौड़े आकार का कटोरा या कोई ऐसा पात्र लें जिसमें रेत या मिट्टी भरकर उसे थोड़ा गीला करके उसमें अमिट स्याही की शीशी को आप अच्छे से जमा दें, जैसे इस चित्र में आप देख पा रहे हैं। इसे थोड़ा और चौड़ा पात्र ले लेंगे तो स्याही ज़्यादा सुरक्षित होगी। साथियों, अमिट स्याही एक दुर्लभ वस्तु है और इसके बिना मतदान हो नहीं सकता। यदि अमिट स्याही लगाने के दौरान शीशी गिर गई और दोनों अमिट स्याही की शीशियाँ ढुल गई और अमिट स्याही आपके पास नहीं बची तो आपको सेक्टर ऑफिसर से अमिट स्याही मांगनी पड़ेगी और सेक्टर ऑफिसर के द्वारा उपलब्धता में समय लग सकता है। ऐसे में आपके मतदान केंद्र पर अव्यवस्थाएं हो सकती हैं। अतः अमिट स्याही को पात्र में सुरक्षित रखने को प्राथमिकता दें और इस कार्य को गंभीरता से लें। चूँकि अमिट स्याही लगाने की जिम्मेदारी आपकी टीम के मतदान अधिकारी क्रमांक दो की होती है, अतः उन्हें अच्छे से समझा दें और उन्हें ही कहें कि वे इसे सुरक्षित रखने का प्रबंध करें। जब मतदान अधिकारी क्रमांक दो के द्वारा समुचित व्यवस्था कर ली जाए तो एक बार अपने सामने उसका डेमो भी देख लीजिए, उनकी तैयारी पर दृष्टि डाल लीजिए और कुछ कमी हो तो उसे दूर करने के लिए सुझाव दे दीजिए। मतदान के दिन आपको अमिट स्याही लगाने के लिए अलग-अलग प्रकार के मतदाताओं को अलग-अलग प्रकार से अमिट स्याही लगाने के नियमों का ख्याल रखना होगा।
यदि आपके मतदान केंद्र पर माइक्रो ऑब्जर्वर हैं तो माइक्रो ऑब्जर्वर की रिपोर्ट में एक पॉइंट अमिट स्याही को लगाने से संबंधित भी है कि क्या अमिट स्याही प्रॉपर ढंग से लगाई जा रही है। अतः इस कार्य को गंभीरता से लीजिए। सामान्य मतदाता यदि आपके मतदान केंद्र पर मतदान करने के लिए आते हैं तो उनके बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाई जाती है। बाएँ हाथ साथियों मतलब लेफ्ट हैंड और तर्जनी अंगुली का मतलब है अंगूठे के पास की अंगुली, जिसे इंग्लिश में हम इंडेक्स फिंगर के नाम से जानते हैं। अधिकांश मतदाता इसी श्रेणी के होते हैं और उन्हें बाएँ हाथ की तर्जनी पर ही स्याही लगाई जाती है। यदि कोई किसी मतदाता के साथी के तौर पर मतदान करने के लिए आपके मतदान केंद्र पर आते हैं तो ऐसे साथी के दाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाने का प्रावधान है। दाएँ हाथ यानी राइट हैंड। आपको ज्ञात है कि मतदान केंद्र पर कुछ ऐसे मतदाता आ सकते हैं जो या तो शिथिलांग हैं या दृष्टिबाधित हैं और वे स्वयं मतदान नहीं कर सकते। ऐसी स्थिति में उनके साथ साथी होते हैं और वो साथी की सहायता से मतदान करते हैं। यदि ऐसा कोई प्रकरण आपके मतदान केंद्र पर आता है तो जो शिथिलांग या दृष्टिबाधित मतदाता हैं उनकी बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाइए और जो साथी है उनके दाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाइए। ध्यान रखिए कि वास्तविक मतदाता के बाएँ हाथ की तर्जनी पर भी स्याही लगाना है और साथी बनकर जो मतदाता आए हैं उनके दाएँ हाथ की तर्जनी पर भी स्याही लगाना है। एक और श्रेणी के मतदाता होते हैं साथियों जिन्हें प्रॉक्सी वोटर कहा जाता है। प्रॉक्सी वोटर के बारे में आप जानते हैं कि कुछ क्लासिफाइड सर्विसेज ऐसे होती हैं जैसे सेना आदि कि उससे जुड़े हुए अधिकारी कर्मचारी मतदान करने के लिए नहीं आ पाते हैं तो वो अपना प्रॉक्सी या प्रतिनिधि नियुक्त करते हैं। इसके लिए बाकायदा निर्वाचन आयोग के निर्देश हैं। यदि ऐसा कोई प्रॉक्सी आपके मतदान केंद्र पर मतदान करने के लिए आते हैं और आपको समुचित प्रमाण पत्र वगैरह पेश करते हैं तो उन्हें आप मतदान करने का अधिकार देंगे। वे मतदान करेंगे अपने वास्तविक मतदाता की तरफ से प्रतिनिधि के तौर पर। ऐसे मतदाता के बाएँ हाथ की मध्यमा अंगुली पर अमिट स्याही का निशान लगाया जाता है। पुनः सुन लीजिए, प्रॉक्सी मतदाता के बाएँ हाथ की मध्यमा अंगुली पर अमिट स्याही का निशान लगाया जाता है। कई बार ऐसे प्रश्न उत्पन्न होते हैं कि अगर किसी मतदाता के बाएँ हाथ में तर्जनी अंगुली न हो तो क्या किया जाए? साथियों, इसका बहुत सीधा सा उत्तर है। अगर बाएँ हाथ में तर्जनी अंगुली न हो तो उसके पास की अंगुली, और उसके पास की अंगुली भी न हो तो इसी क्रम से बढ़ते हुए आप कनिष्ठा तक पहुंचेंगे। कनिष्ठा भी न हो तो अंगूठे में आप अमिट शाही का निशान लगा देंगे। यदि बाएँ हाथ में कोई अंगुली ही ना हो तो आप दाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर सामान्य मतदाता को भी शाही लगा सकते हैं। दाएँ हाथ में तर्जनी अंगुली ना हो तो दाएँ हाथ में किसी भी अंगुली में बढ़ते हुए क्रम से हम शाही लगा सकते हैं। मान लीजिए मतदाता के दोनों हाथों में कोई अंगुलियाँ नहीं हैं तो बाएँ हाथ का जो मतदाता का एक हिस्सा है जो उसके शरीर से जुड़ा हुआ है कंधों के पास से, वहीं पर अमिट शाही लगा दी जाती है। इस तरह के प्रकरण अपवादी की स्थिति में आते हैं। इस बारे में कोई प्रश्न आपका हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथियों, आगे बढ़ते हैं। शाही लगाने की प्रक्रिया कैसे की जानी चाहिए आप चित्र में देख पा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं कि तर्जनी अंगुली के जो सबसे ऊपर वाला पोरवा है, उस पोरवे के निशान से लगाकर नाखून के ऊपरी हिस्से तक शाही लगाने की व्यवस्था की जा रही है। आप इसे इस चित्र में और अच्छे से देख पा रहे हैं। आप देखिए कि बिल्कुल जहाँ से अंगुली का ऊपरी पोरवा, तीसरा पोरवा शुरू होता है, वहाँ से शाही लगाना शुरू किया गया है और नाखून तक शाही लगाई गई है। और भी आप इस चित्र में देखिए कि इस तरह से शाही लगाना प्रारंभ किया गया है और नाखून तक उसे खींचा गया है। तो इस तरह से शाही को आप पूरी हिस्से पर लगा दीजिए। साथियों, एक बात और इसमें आप ध्यान रखिएगा, अमिट शाही लगाते समय आपका पूरा प्रयास हो कि आपको मतदाता के हाथों को स्पर्श न करना पड़े। आप इस तरह से मतदाता को कहिए कि अपना हाथ रखें टेबल पर, नीचे आप एक कपड़ा रख सकते हैं ताकि शाही के निशान टेबल पर न लगे और मतदाता के हाथ खराब न हो। खास करके अगर महिला मतदाता हैं तो विशेष सावधानी बरतिए, स्पर्श करने से बचिए मतदाता के हाथ को, और इस तरह से आप शाही लगा सकते हैं। आशा है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी और आपके काम आएगी। मुझे महत्वपूर्ण बातें आप तक पहुंचाने का निरंतर अवसर मिल रहा है। इसके लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी के प्रति बहुत बहुत आभार। आपसे अपेक्षा कि आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप कहाँ से, किस राज्य से, किस निर्वाचन क्षेत्र से इन वीडियोस को देख रहे हैं और किन विषयों पर वीडियो चाहते हैं। आप सभी को शुभकामनाएँ। नमस्कार।